lakhimpur kheri में किसानों की हुई दर्दनाक मौत के बाद भड़की हिंसा में अब तक नौ लोगों की मौत हो चुकी है। पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए प्रियंका गांधी जब अपने आवास से निकली तो फिर उन्हें सीतापुर में हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। इस संबंध में प्रियंका गांधी का कहना है कि पुलिस जब भी उन्हें छोड़ेगी तभी वो किसान के पीड़ित परिवारों से मिलने जाएंगी। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि प्रियंका गांधी ने इसके साथ ही अनशन भी शुरू कर दिया है और साथ ही उन्होंने कहा है, जब तक मैं पीड़ित परिवारों से नहीं मिलूंगी तब तक अन्न का एक भी दाना ग्रहण नहीं करूंगी। वहीं दूसरी ओर मैं आपको बता दूं कि बीते सोमवार के दिन योगी सरकार और किसान संगठनों के बीच समझौता हो चुका है, जिसके चलते लखीमपुर खीरी में इस मामले को लेकर तनाव कुछ कम दिखता हुआ नजर आ रहा है। जी हां, हम आपको बता दें कि रविवार रात 12 बजे लखनऊ से निकली प्रियंका लखीमपुर नहीं पहुंच पाईं। पुलिस से बचने के लिए अपने चीर परिचित शैली में उन्होंने रास्ते में दो से तीन गाड़ियां बदली, लेकिन तड़के पाँच बजे सीतापुर के हर गांव में उन्हें हिरासत में ले लिया गया। उन्हें सीतापुर पीएसी कैंपस में हाउस अरेस्ट किया गया है। सोमवार देर रात तक उन्हें हाउस अरेस्ट करके ही रखा गया था। पीएसी कैंप के बाहर कांग्रेसियों का बड़ी संख्या में जमावड़ा भी है। कांग्रेसियों ने वहां पर मशाल और कैंडल जुलूस के माध्यम से लखीमपुर खीरी में मारे गए किसानों को श्रद्धांजलि भी दी। कांग्रेसी कार्यकर्ता मंगलवार सुबह भी कैंप के बाहर जमे हुए हैं और अंततः आठ दिन के भीतर आरोपियों को सजा भी दी जाएगी।